हलो फ्रेंस मैं रागनी आज के शुड़ी हम आपका श्वागत करती हूं तो फ्रेंस आजम सीखेंगे गोल गले में पोटली बटन से डिजाइन बनाना तो फ्रेंस बैक ओपन ब्लाउज है हमारा और यह ब्लाउज चोंती साइज में हम बना रहे हैं तो यहां पर देखिए अ हम फार्मोल की लंबाय यहां पर हम पॉने छेंज लेंगे लेकिन स्लीब लेज ब्लाउज है हमारा इसकी तोटल लंबाय यहां पर हम साड़े चौदली है और साड़े ध्याशी करना है सीने का चौथाई भाग 8-1 और 2-1 अंच मार्जन के साथ हमारा साड़े 10 इंच में है यहां पर देखिए फ्रेंस दो इंच दो पॉइंट हम उपर से गले की चवड़ाई ले रहे हैं और गली की जो टोटल लेंध है यहां पर साड़े 11 इंच में ले रहे हैं आप साएं तो गले की लेंध को थोड़ा सा कम्या जादा कर सकते हैं नीचे से देखिए गले की चौड़ाई हम तीन इंच ले लेंगे और इस तरह से एक बॉक्स रेडी करेंगे तो देखिए बॉक्स रेडी करने के बाद से गले में सेफ देने के लिए एक इंच हम बाहर के साइड बढ़ा लेंगे गले की चौड़ाई को और कॉर्णर से हम एक इंच पे एक मार्किंग कर लेंगे और देखिए दोनों निसान को आपको टच करते हुए इसमें गले में शेफ देना है तो इस तरह से देखिए आपको गले में शेफ देना है मार्किंग करके अगर आप शेफ देते हैं तो गला का जो शेफ है बहुत पॉफेक्ट आता है इसमें हमें पोटली बटन डालना है इसके जैसे हम गले की चौड़ाई थोड़ा ज्यादा ले रहे हैं अगर आपको पतला गला चाहिए तो गले की चौड़ाई को आप थोड़ा कर लेना है कि उनकी गले को हमें पेस्टिंग पेपर से बनाना है अस्तर पर नहीं कट करना है यहां पर देखिए पेस्टिंग पेपर पर मार्किंग करने के बास से एक इंच बाहर की साइड करते हुए मार्क कर लेंगे और इस पर हम गले की कटिंग कर लेंगे तो गले की cutting यहाँ पर हम कर लिये हैं और बाहर की side वाला जो marking है उस पर भी हम इसे cut करके बराबर कर लेंगे और यहाँ पर cotton की कपडे के उपर रख करके अच्छे से प्रेस से पेस्ट कर लेंगे इसको आधा इंच कपडा बाहर की side dextra रखते हुए बाकी कपडे को cut कर लेंगे और देखिए इस तरह से किनारे को fold करके पेस्टिंग वाले पार्ट को हम अच्छे से ready कर लेंगे तो देखिए इस तरह से हम किनारे को fold कर लिए हैं और यह हमारा ready हो चुका है इसको double fold करेंगे और double fold करने के बाद से इसका शेंटर मार्किंग करेंगे देखिए बिल्कुल बीचो बीच में नीचे के side line रो कर लेंगे और उपर के side बराबर करते हुए देखिए कट लगा देंगे अब हम इसको कर देंगे side में अब हम ब्लाउंज वाले पाट को लेंगे तो यह हमारा में कपड़ा है और में कपड़े की सीधे side आपको अस्तर वाले पाट को मिलाते हुए stitch कर लेना है तो देखिए आधा इंश मेक्ष्टार लेते हैं नीचे के मार्जन के लिए बस उतना ही आपको कपड़े को दबा करके stitch करना है अब हम अस्तर को बाहर की side कर लेंगे और बाहर की side करने की बाद से एक कच्ची शिलाई हम अस्तर के उपर लगा रहे हैं आप देख सकते हैं और इसको अंदर की side fold करते हुए अस्तर की all round stitching कर लेंगे यानि अस्तर की पूरे किनारे को stitch करके हम में कपड़े से यहां पर joint कर तो देखिए इस तरह से हम तो इसी तरह से आपको अच्छे से हाथ से प्रेश करते हुए दबाते हुए पूरे अस्तर की stitching कर लेनी है अब अस्तर के बाहर जो भी extra कपड़ा है में कपड़े में का उसको कट करके हम बराबर कर लेंगे बिल्कूल finishing के साथ देखिए कट करके बराबर करने के बाद से अब हम इसको double fold करेंगे और इसका भी हम center marking कर लेंगे तो उपर के साइड एक कट लगा देंगे और नीचे के साइड आपको line row कर लेना है बिल्कूल बीचो बीच में ताकि जब हम पेस्टिंग वाले पार्ट को इसके उपर रखें तो हमारा जो गल अब हम देखिए क्या करेंगे बिल्कूल जो पेस्टिंग पेपर वाले गले को हम कट किये हैं उसको चिपकाते हुए सुई चलाएंगे यानि हमारी जो शिलाई है पेस्टिंग के उपर नहीं चड़नी चाहिए और इससे दूर भी नहीं होना चाहिए आप देख सकते हैं ब आपको मार्जन में कपड़े को छोड़ते हुए बाकी कपड़े को कट कर लेंगे अंदर के साइड का और पूरी गले में छोटा-छोटा कट लगा देंगे शिलाई आपकी नहीं कटनी चाहिए इस चीच का आपको ध्यान रखना है नौखुन से देखिए हलका प्रेस करते ह गले को अंदर के शाहिड फोल्ड करेंगे और उपर से शिलाई लगा लेंगे तो देखिए यहां पर एक चाप के दूरी पर हम फिनिसिंग की शिलाई लगा रहे हैं आपको नौखुन से अच्छे से बैठाती हुए गले को फोल्ड करना है ताकि गला का जो सेफ है फिनिसि बनेगी और यहां पर देखिए एक साइड हम कपड़े को नीचे के साइड से जॉइंट करके उपर के साइड फोल्ड करेंगे तो यह वाला हमारा मेन कपड़ा होगा तो मेन कपड़े वाले पाट को आपको नीचे के साइड से जॉइंट करना है और देखिए उपर के को आधा इंच बाहर के साइड निकालते हुए फिर उस पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड कर लेंगे दोनों साइड से आप देख सकते हैं किस तरह से मैं कर रहे हूं क्योंकि दोनों साइड हमारा पैक हो चुका है पहले से ही अब देखिए दूसरे साइड हम कॉटन वाली पट्टी जॉइंट करेंगे तो कॉटन वाली पट्टी को हम डबल फोल्ड करेंगे और इस पट्टी में भी नीचे के साइड हम आदा इंच एक्स्ट्र बढ़ाते हुए लेंगे और उपर के साइड भी और इस पट्टी को आप के साइड फोल्ड कर लेंगे और इसे मोड करके शिलाई लगा लेंगे तो इस तरह से देखिए हुकाई की पट्टी यहां पर हमारी कंप्लीट हो चुकी है और दोनों पार्ट को आपको रख करके एक बार चेक कर लेना है देख सकते हैं बिल्कुल बराबर आ रहा है और यहां पर श्कॉाइर में कपड़ा लेंगे दो इंच लंबाई और दो द इंच ओड़ाई में जिसले मिंगे पोटले बटन बनाना और अब हम सुई थागए के मदद से टक करने के बाद से बिलकूल उसमें वासेब देते हुए आपको 2-3 भारं रिपीट बाद न है कि बानने को अब पोट्ली बटन हमारा बनके बी लाहे देखिए सेम आइडिया से फिर कॉटन लेंगे और उसमें गुलाई का सेफ देंगे अगर एक्षटार लग रहा है तो थोड़ा सा उसमें से कम कर लें लेकिन पोटली बटन का साइज एक बराबर होना सा यह देखिए बिलकुर सेंटर में रखे हैं और फिर नौकुन से प्रे पूरे पीश को रेडि कर लेंगे जितना में हमारा गला कफर हो जाए तो यहाँ पर देखिए फ्रेंस पोटली बटन को मैं आपको सुई से लगा करके बता रहे हूं क्यूंकि मसीन से स्टीच करने में प्रवलम होता है तो इस तरह से देखिए उपर से एक से डेडिंग छो पर हम उल्टे साइड से आपको स्टीच करके बता रहे हैं कि देखिए इस तरह से धागे को आपको कट नहीं करना है दागा आपको चलता रहेगा देखिए इस तरह से बाहर के साइड आपको ज्यादा लंबा धागा नहीं टक करना है अंदर के साइड से आपको दो तीन बा इससे बांद लेना है और इसी तरह से आपको पूरे गले में पोटली बटन लगा लेना है तो देखिए दो यहां पर complete हो चुका है और सेम पूरे गले में हम लगा लेंगे और यहां पर इसका फाइनल लुक आप देख सकते हैं फ्रेंस पूरे गले का और बैक में टक्स लगाएंगे उसके पासे हमरा डिजाइन कंप्लीट होता है तो फ्रेंस में इमीद करती हूं कि वीडियो आप लोगों को पसंद आयोगा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शियर सब्सक्राइब क करना ना भूलें